आज के समय हर कोई एक पालतू जानवर रखता है। शहरों में तो पालतू जानवर को परिवार का हिस्सा माना जाता है। यही नहीं, लोग अपने पालतू जानवर का खास ख्याल भी रखते हैं। अब जैसे पालतू जानवर के रखरखाव या खान पान के लिए अलग अलग व्यवस्था होती है, वैसे ही जानवरों के लिए अलग डॉक्टर भी होता है। ऐसे में अगर आप चाहें तो पशु चिकित्सक यानी वेटरनरी डॉक्टर बन सकते हैं। इसमें करियर बनाना आपके लिए अच्छा साबित हो सकता है। इस करियर में ग्रोथ की बहुत अच्छी संभावना है, यानी इस फील्ड में करियर स्कोप काफ़ी अच्छा है। आइए आज हम आपको बताते हैं कि पशु चिकित्सक बनने के लिए आपको क्या क्या करना पड़ेगा। तो दोस्तों सबसे पहले जानते हैं कि पशु चिकित्सक बनने के लिए क्या करना होगा। तो दोस्तों पशु चिकित्सक बनने के लिए कैंडिडेट को फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी जैसे सब्जेक्ट के साथ 12वीं कम से कम 50% मार्क्स में पास होना चाहिए। इसके बाद आप पशु चिकित्सक यानी वेटरनरी कोर्स कर सकते हैं। इंडिया के कॉलेज में पशु चिकित्सा विज्ञान में बैचलर डिग्री में एडमिशन लेने के लिए आपको all India pre veterinary test यानी AIPVT परीक्षा पास करनी होगी। इसके बाद आपको पशु चिकित्सक बनने के लिए बैचलर ऑफ वेटरनरी साइंस यानी BVSc degree करनी होती है। इसके अलावा आप नीट एग्जाम के माध्यम से भी BVSc AH में एडमिशन ले सकते हैं। इसके साथ ही बहुत सी यूनिवर्सिटी अपने यहाँ एडमिशन लेने के लिए अलग अलग एंट्रेंस एग्जाम का आयोजन करती हैं। आप इनमें भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको सर्टिफाइड पशु चिकित्सक बनना है तो इसके लिए आपको पशु चिकित्सा विज्ञान में MD या स्पेशलाइजेशन करना पड़ेगा। इसके बाद आपको टीचिंग सर्विस क्लिनिकल कॉम्प्लेक्स यानी TSCC में 3 महीने की क्लिनिकल ट्रेनिंग करनी होगी। इसके बाद आप इंडिया में Veterinary doctor की नौकरी पाने के लिए काबिल हो जाएंगे। यानी इसके बाद आप प्राइवेट या गवर्नमेंट सेक्टर में एनिमल डॉक्टर के तौर पर करियर की शुरुआत कर सकते हैं। वहीं दोस्तों अगर आप सोचे कि आप 10वीं के बाद पशु चिकित्सा कोर्स कर सकें तो कुछ डिप्लोमा कोर्स हैं जिन्हें करके आप 10वीं के बाद भी पशु चिकित्सक बन सकते हैं, जैसे कि diploma in veterinary pharmacy, diploma in veterinary lab technician, diploma in animal husbandry and dairying, diploma in veterinary assistant. अब दोस्तों जानते हैं कि इस कोर्स की फीस क्या हो सकती है। तो दोस्तों इस कोर्स की फीस 20,000 से लेकर 1 लाख सालाना के बीच हो सकती है। हालांकि अलग अलग कॉलेज में फीस का क्राइटेरिया अलग अलग होता है। अब दोस्तों जानते हैं कि Veterinary doctor के क्या काम होते हैं, यानी पशु चिकित्सक के क्या क्या काम होते हैं। तो दोस्तों एक पशु चिकित्सक यानी एनिमल डॉक्टर को पशु और पक्षियों की देखभाल करनी होती है। पशु चिकित्सक जानवरों को बीमारी और संक्रमण से बचाने के लिए टीकाकरण करते हैं। जानवरों की सर्जरी करना और उनकी बीमारियों का इलाज करना, दवा देना, ये काम पशु चिकित्सक को करने होते हैं। अब दोस्तों जानते हैं कि पशु चिकित्सक यानी एनिमल डॉक्टर के रूप में करियर स्कोप क्या है। तो दोस्तों एनिमल डॉक्टर यानी Veterinary doctor भी एक तरह से हेल्थ सेक्टर से जुड़ा है। तो इस तरह से देखा जाए तो इस फील्ड में करियर को लेकर किसी भी तरह की कठिनाई या असमंजस की स्थिति नहीं है। वैसे आज के समय Veterinary doctor की संख्या बढ़ चुकी है, लेकिन आज भी इनकी ज़रूरत है। ऐसे में अगर आप वेटरनरी कोर्स करते हैं तो आपको आसानी से जॉब मिल सकती है। अगर इस फील्ड में आपको गवर्नमेंट जॉब नहीं मिलती है तो आप खुद का एनिमल हॉस्पिटल यानी जानवरों का अस्पताल शुरू कर सकते हैं। वैसे देखा जाए तो पशु चिकित्सक के तौर पर प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों सेक्टरों में जॉब के अवसर हैं। गवर्नमेंट और प्राइवेट पशु चिकित्सालय के अलावा आप एनिमल रिसर्च सेक्टर, फार्मास्यूटिकल कंपनियां, डेयरी फार्म में भी जॉब कर सकते हैं। यही नहीं, वन्य जीवों के इलाज और सुरक्षा, उनको संक्रमण से बचाने के लिए पशु चिकित्सक की जरूरत होती है। इस तरह से देखा जाए तो इस फील्ड में जॉब के अवसरों की कमी नहीं है। अब दोस्तों, पशु चिकित्सक बनने के लिए आपके पास क्या स्किल्स होनी चाहिए, इसके बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला कि आपके पास एक्सीलेंट कम्युनिकेशन स्किल होना बेहद ज़रूरी है। आपका रवैया जानवरों के प्रति संवेदनशील जरूर होना चाहिए। आपके पास एफिशिएंट टाइम मैनेजमेंट और ऑर्गेनाइजेशनल पर्सनालिटी की स्किल होनी चाहिए। वहीं घायल और बीमार जानवरों के सटीक इलाज के लिए टेक्निकल मशीनरी और लैब इक्विपमेंट को संभालने की टेक्निकल एबिलिटी भी होनी चाहिए। पशु कल्याण और भलाई के लिए एक आप में जुनून होना चाहिए। अब दोस्तों, पशु चिकित्सक बनने के लिए कुछ टॉप इंडियन कॉलेजेस हैं, उनके नाम जानते हैं। तो सबसे पहला है Indian veterinary research institute Bareilly, दूसरा है नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट, तीसरा है Govind Ballabh Pant university of agriculture and technology Pantnagar, चौथा है veterinary college and research institute Chennai, पांचवा है college of veterinary and animal sciences Bikaner, छठवां है मुंबई यूनिवर्सिटी, सातवां है अन्नामलई यूनिवर्सिटी चिदम्बरम, आठवां है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, नौवां है जूनागढ़ एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जूनागढ़, दसवां है Sardar Vallabh Bhai Patel university of agriculture and technology, 11वां है चौधरी सरवन कुमार हिमाचल प्रदेश एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी। अब दोस्तों, इस कोर्स के सबसे महत्वपूर्ण भाग यानी सैलरी की बात करते हैं। तो दोस्तों, इस फील्ड में आपको 30 से 40 हज़ार रुपये महीना सैलरी आसानी से मिल सकती है। अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब करते हैं तो वहाँ पर तो सैलरी काफ़ी आकर्षक होती है। वहीं अगर आपकी जॉब नहीं लगती है या आप जॉब नहीं करना चाहते हैं तो आप अपना वेटरनरी क्लिनिक खोल सकते हैं, यानी कि इस क्षेत्र में आप बेरोजगार कभी नहीं रहेंगे। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को like करें, share करें, साथ ही कमेंट करें। इसके अलावा अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।